इस होले ही आई वेलिए विल्कम टु माई चैनल नहांगे एक हाफ डबल क्रॉशे प्लास्स पारिश्ट मैंने अपको चैन के से बन दी है पारट सेख़ीं मेंने आपको सिखा था कि सिंगल क्रोशे के से बनता है और आज हम सीखेंगे कि हमारा जो हाफ डबल क्रोशे है और डबल क्रोशे बोलते हैं तो इसको कैसे बनाते हैं ठीक है सबसे पहले हम वही स्टार्ट करेंगे चैन लूप 1 2 3 4 5 6 मैं आपको बना करके दिखा देते हूं now you can see that I have made a chain हम स्टार्ट करते हैं अपना हम आ चेन बना हम स्टार्ट करेंगे अपना हाफ डबल क्रोशे बनानी के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे बहुत ध्यांते लेगा ऐसे इधर से पहले हम वही नीचे से लेके इस तरह से जैसे हम चैन बनाते थे ना सेम इसी तरह से नहीं नहीं बनाएंगे जो हमारी 1st chain है इसके अंदर हम इस तरह से इसको डाल कर निकाल लेंगे then we have 3 loops 1 2 3 and हम इनको इस तरह से एक लूप के तुरू पास करा देंगे and यह हमार हो जाएगा half double crochet again हम same process करेंगे half double crochet again यह देखिए इस तरह से सारे ही लूप्स में इस तरह से निकाल लूँगी यह pattern भी हमारा भी starting में अगर आप beginner से है तो आप इससे भी काफी चीज़े बना सकते है इस pattern से okay यह देखिए आपको इसको पूरा लास्ट तक करके दिखा देती हूं इस तरह से हमारी आईगी यह बन कर अब लास्ट में हम जब सेकिंड रो बनाएंगे तो उसके लिए हम सबसे पहले एक चीन बनाएंगे दैन टर्न कर लेंगे टर्न करने के बात वही फिर सेंप्रासेश इसी तरह से और इस तरह से यह बन गया हमारा हाफ डबल क्रोशे अगें आप इसको चाहें तो बेब अपने के ब्लांकेट्स जाकेट्सस्वैटरस उसमें भी यूज कर सकते हैं अगर आप बेगेनर है और सिम्पल लिएग चाहते हैं तो इस से काफी सिंपल और आपके हाथ में फीनिशिंग आती है यह डिजाइन अगर आप चूस करते हैं तो यह वाला पैटर्न बहुत और इजी भी बन जाता है यह देखिए आप मेरी सेकेंड रो भी स्टार्ट हो चुकी है मैंने फोर प्लाई जो कॉटन वूल होती है वो यूज की है यह देखिए आपको इस समझ आया होगा अगर आपको मेरे चैनल पर मेरी वीडियोस पसंद आती है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट करें भीलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई स्टीचिंग के साथ तब दे के लिए बाई